इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के डेट एंड टाइम फंक्शन में DAYS फंक्शन, DAYS360 और EDATE के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे DAYS फंक्शन के बारे में जानेंगे। तो DAYS फंक्शन में हमने यहाँ पे ये स्टार्ट डेट ये लिखी हुई है और ये एंड डेट ये लिखी हुई है। इन दो डेट्स के बीच यहाँ पे कितने दिन आएंगे वो यहाँ पे हम निकालेंगे। तो इसको निकालने के लिए DAYS फार्मूला यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे DAYS, ये DAYS नीचे आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद टैब की प्रेस करेंगे। ये देखो DAYS यहाँ पे आ गया। इसके बाद आ गया है एंड डेट। तो एंड डेट जो है ये है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा बी थ्री। इसके बाद दिया गया है कॉमा, कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद आगे दिया गया स्टार्ट डेट, तो किस डेट से स्टार्ट किया हुआ है ये है हमारी स्टार्ट डेट। यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ए थ्री। ए थ्री आने के बाद यहाँ पे ब्रैकेट बंद की हुई है तो ये बंद करेंगे, ब्रैकेट को बंद किया। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो डेट है और ये जो डेट है इसके बीच में हमारे पास यहाँ पे टेन DAYS है। अब ये दूसरे को चेक करेंगे। तो दूसरे को चेक करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे ड्रैग करेंगे। ये देखो इस डेट और इस डेट के बीच में कितने DAYS है, यहाँ पे थ्री DAYS हैं। तो इस तरह से DAYS फंक्शन के ज़रिए हम यहाँ पे DAYS निकाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम DAYS360 फंक्शन को करेंगे। तो इसको करने के लिए यहाँ पे हम दो मेथड यूज़ करेंगे। पहला जो यहाँ पे मेथड है वो है यूरोपियन मेथड। यहाँ पर हम थर्टी DAYS के हिसाब से डेट्स के बीच में DAYS को निकालते हैं। तो यहाँ पे जो दूसरा मेथड है वो यूएस मेथड है, जिसमें कि हमें फॉल्स लिखना होता है। ये जो मेथड है इसको ही हम यूज़ करते हैं क्योंकि ईयर्स में जो मंथ्स होते हैं वो थर्टी वन DAYS के भी होते हैं, थर्टी DAYS के भी होते हैं, ट्वेंटी नाइन DAYS के भी होते हैं और ट्वेंटी एट DAYS के भी होते हैं। तो हम इसी मेथड को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे पहले हम ये समझते हैं कि ये DAYS360 कैसे यहाँ पे आया। ये देखो, इसको करने के लिए यहाँ पे ट्वेल्व थर्टी DAYS मंथ, यहाँ पे ट्वेल्व मंथ्स है और उसके यहाँ पे थर्टी DAYS लिए हुए हैं। तो ये देखो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे इक्वल टू लिखा, इसके बाद यहाँ पे ट्वेल्व मल्टीप्लाई थर्टी, ये देखो थर्टी किया है, एंटर प्रेस किया तो ये यहाँ पे थ्री सिक्सटी यहाँ पे बन गया। हर एक महीना यहाँ पे लिया हुआ है वो थर्टी DAYS का लिया हुआ है। तो यहाँ पे हम दो मेथड से इसको करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद DAYS, ये देखो DAYS लिखने के बाद DAYS360 यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक किया और टैब की प्रेस की, ये यहाँ पे फार्मूला आ जाएगा। इसके बाद आगे दिया गया है स्टार्ट डेट, तो स्टार्ट डेट जो है ये है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आगे कॉमा है, कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद एंड डेट, तो एंड डेट जो है ये है, यहाँ पे इस सेल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर कॉमा है, कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद ये देखो हमारे पास यहाँ पे दो यहाँ पे आ जाएंगे, एक है फॉल्स एक है ट्रू। तो जो हम यहाँ पे मेथड यूज़ करते हैं वो यहाँ पे फॉल्स मेथड यूज़ करते हैं, क्योंकि ये जो फॉल्स मेथड होता है इससे सही रिजल्ट यहाँ पे आ जाता है। अगर हम यहाँ पे यूरोपियन मेथड जो कि यहाँ पे ट्रू भरेंगे, ये अगर यहाँ पे लेंगे तो ये ईयर के 12 मंथ्स को 30 DAYS के हिसाब से यहाँ पे निकाल के देगा। तो ये जो फॉल्स मेथड होता है ये यूएस मेथड होता है, ये हमें यहाँ पे सही रिजल्ट निकाल के देता है। तो इसको हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, दोनों को यहाँ पे करेंगे। पहले यहाँ पे ये देखो ट्रू यूरोपियन मेथड, ये हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद ये ट्रू यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो 9 DAYS यहाँ पे आ जाएंगे। तो ये दो डेट्स के बीच में कितने DAYS हैं यहाँ पे 9। तो ये जो रिजल्ट है हमारे पास यहाँ पे गलत है। ये देखो 21 और यहाँ पे 31, ये देखो यहाँ पे हम इक्वल टू ये लगाया, इसके बाद यहाँ पे 31 माइनस 21 एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे 10 DAYS होते हैं। तो यहाँ पे रिजल्ट जो है यहाँ पे 9 आ रहा है। तो ये हमने जो मेथड यूज़ किया हुआ है यूरोपियन मेथड, जो कि यहाँ पे ट्रू भरा हुआ है, उस वजह से ये यहाँ पे 9 शो कर रहा है। तो सही रिजल्ट निकालने के लिए हम यहाँ पे फॉल्स मेथड जो कि यूएस मेथड है वो यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे ट्रू इसको यहाँ पे डिलीट करेंगे। ये देखो डिलीट करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आ जाते हैं, हम यहाँ पे फॉल्स पे डबल क्लिक करेंगे। ये डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद ये फॉल्स यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे, तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये जो रिजल्ट है ये बिल्कुल सही यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो 21 और 31 इन दोनों के बीच में जो DAYS हैं ये 10 DAYS हैं। तो इस तरह से 360 फंक्शन का यूज़ करके हम दो डेट्स के बीच में कितने DAYS है ये यहाँ पे निकाल सकते हैं। इसके बाद अगले फंक्शन को करेंगे जो कि EDATE है। यहाँ पे क्लिक किया, ये हमारे पास यहाँ पे डेट दी गई है।
हम यहाँ पे ये देखना चाहते हैं कि तीन महीने के बाद जो डेट यहाँ पे आएगी वो कौन सी आएगी, यहाँ पे हमें शो करवाए, या हम ये जो डेट दी हुई है, जैसे ये डेट यहाँ पे लिखी हुई है, इस डेट के दो महीने पहले कौन सी यहाँ पे डेट थी तो उसको यहाँ पे शो करे। तो पहले की डेट को देखने के लिए या अगली डेट को देखने के लिए हम यहाँ पे EDATE Formula यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद EDATE, ये देखो EDATE नीचे आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक किया, टैब की प्रेस की, ये देखो EDATE यहाँ पे आ गया। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है स्टार्ट डेट, तो स्टार्ट डेट जो है ये है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद कोमा लगाएंगे, ये कोमा लगा हुआ है, कोमा लगाएंगे। इसके बाद आगे दिए गया मंथ्स, ये थ्री पे क्लिक करेंगे, इस सेल पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये जो डेट है इस डेट के तीन महीने बाद जो है ये डेट आएगी। इसके बाद अगली देखना चाहते हैं तो अगली को करने के लिए ऐसे ही हम इस मेथड को यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू, इक्वल टू लिखने के बाद EDATE, ये EDATE नीचे आ जाएगा। यहाँ पे टैब की प्रेस करेंगे, ये EDATE यहाँ पे आ जाएगा। स्टार्ट डेट, तो स्टार्ट डेट ये है, यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ए फोर। इसके बाद यहाँ पे कोमा लगाएंगे, कोमा लगाया। इसके बाद तो यहाँ पे ये देखो टू मंथ्स पहले की देखना चाहते हैं तो यहाँ पे माइनस लगाया हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो इस डेट के टू मंथ्स पहले की डेट अगर हम देखना चाहते हैं तो ये डेट है। तो इस तरह से अगर आगे की डेट को देखना है या पीछे की डेट को देखना है तो उसको देखने के लिए हम यहाँ पे EDATE Function का यूज़ करते हैं। तो इस वीडियो में हमने DAYS फंक्शन के बारे में, DAYS360 function के बारे में, EDATE function के बारे में सीखा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।